आज के वीडियो में हम बात करेंगे mahila nasbandi यानी प्रेगनेंसी रोकने का स्थायी तरीका। मैं आपको सरल भाषा में बताना चाहूँगा, महिला के गर्भाशय के दोनों ओर अंडाशय होते हैं और इन अंडाशय से एक नली निकलती है जो गर्भाशय और अंडाशय को जोड़ती है और इसे हम अंडनलिका या फैलोपियन ट्यूब कहते हैं। और इन अंडाशय से एक अंडा बनता है, फिर ये अंडा फैलोपियन ट्यूब में जाता है और वहाँ पुरुष शुक्राणु से मिलता है, जिसे निषेचन की प्रक्रिया कहते हैं, यानी एक भ्रूण का निर्माण करता है। इस फैलोपियन ट्यूब के अंदर महिला का अंडा और पुरुष का शुक्राणु को मिलने से रोकने के लिए एक छोटी सी सर्जरी की जाती है, जिसे हम nasbandi कहते हैं। nasbandi करने के लिए महिला के पेट के नीचे की साइड में एक छोटा सा छेद या चीरा करना पड़ता है। उस जगह को डॉक्टर पहले ही एनेस्थीसिया देकर सुन कर देते हैं। फिर लेप्रोस्कोपी यानी कैमरे के माध्यम से महिला के फैलोपियन ट्यूब तक पहुंचा जाता है। फिर फैलोपियन नली को काट कर बांध दिया जाता है या धागे से गांठ दे दिया जाता है, जिसे महिला के अंदर फैलोपियन ट्यूब को ब्लॉक या बंद कर दिया जाता है। फिर महिला के अंडाशय में उत्पन्न अंडे और पुरुष के शुक्राणु को आपस में मिल नहीं पाते, जिससे प्रेगनेंसी नहीं होती और फिर संतान होने की संभावना सदा के लिए खत्म हो जाती है। यह छोटा सा operation है, इसलिए महिला को उसी दिन डिस्चार्ज दे दिया जाता है। nasbandi के बाद आप किन किन बातों का ध्यान रखें। फर्स्ट पॉइंट है, 10 से 15 दिन तक आपको संबंध नहीं बनाना। एक या दो दिन आपको हल्का खाना खाना है बिल्कुल। एक सप्ताह तक आप घर का नॉर्मल काम करें, कोई हैवी सामान ना उठाएं, कोई हैवी काम ना करें। मुख्यतः पेट पर जो चीरा लगाया जाता है उसका घाव एक दो दिन में सूख जाता है। अगर उसमें से पानी निकल रहा है या मवाद जैसा कुछ आ रहा है तो आप तुरंत डॉक्टर से मिलें। ऐसे ही मैं हेल्थ से रिलेटेड नॉलेजेबल वीडियो बनाता रहता हूँ। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।